Hello and welcome to all, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से SSG GURUKUL के इस ऑफिशियल ऐप पर। तो सिविल सर्विसेज बैच में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैंने आपसे कहा है कि छोटे छोटे तीर और घाव करेंगे गंभीर, आपके अस्त्र शस्त्र जितने मजबूत होंगे, आपकी टेक्निक जितनी अच्छी होगी, आप पेपर उतनी आसानी से क्रैक कर सकते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि हम लोग इतिहास के उन सभी व्यक्तियों के बारे में अच्छे से जानकारी ले लें जिनसे प्रश्न बनते हैं साफ साफ। तो चलिए मॉडर्न हिस्ट्री की पर हम लोग चर्चा कर रहे थे, तो मॉडर्न हिस्ट्री के हम लोग बहुत व्यक्तित्व पर चर्चा कर रहे हैं और उनसे बनने वाले प्रश्नों पर चर्चा कर रहे हैं। तो आज हम लोग ऐसी बात करने वाले हैं ऐसे व्यक्ति के ऊपर जिसने इतना बड़ा कारनामा करके दिखाया कि जो आपने सोचा भी नहीं होगा। जहां पर लोग भारत में अच्छे तरीके से नेता नहीं बन पा रहे थे, वहीं दूसरी तरफ दादा भाई नौरोजी जो British Assembly House of Commons में चुने जाने वाले पहले एशियाई या पहले भारतीय बन गए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दादा भाई नौरोजी के बारे में सभी चीज़ों पर, और जितने भी प्रश्न अभी तक पूछे गए हैं उन सभी डेटा को एनालिसिस करते हुए सारे क्वेश्चन करते हैं। तो दादा भाई नौरोजी का जन्म होता है, जिनको हम लोग कहते हैं the great grand old man of India. और मैं आपको बता दूं एक बात कि भारतीय राजनीति का चिंतन गुरु, भारतीय राजनीति का चिंतन गुरु किसे कहा जाता है? गोपाल कृष्ण गोखले जी को। और गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। लेकिन गोपाल कृष्ण गोखले ने कहा क्या, एक ऐसा व्यक्ति, एक ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर साक्षात भगवान वास करते हैं, वो कोई और नहीं दादा भाई नौरोजी हैं। तो आज हम लोग इनकी जीवनी को पढ़ने जा रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं बिल्कुल बेसिक से। तो दादा भाई नौरोजी का जन्म होता है 1825 ईस्वी में। 4 सितंबर 1825 ईस्वी में दादा भाई नौरोजी का जन्म होता है और 30 जून 1917 में दादा भाई नौरोजी की मृत्यु। दोनों ही स्थान महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। 4 सितंबर 1825 को विश्व में सबसे पहली ट्रेन चलाई गई थी। आपको पता है इंग्लैंड में विश्व की पहली ट्रेन 1825 में चलाई गई थी और 1917 में आपकी रूस की क्रांति हुई थी। दादा भाई नौरोजी को कौन कौन सी उपाधियां दी जाती हैं? तो दादा भाई नौरोजी ने एल्फिंस्टन कॉलेज ज्वाइन किया था। एल्फिंस्टन कॉलेज को ज्वाइन करने के बाद ये वहाँ पे गणित के प्राध्यापक के रूप में काम करते थे, यानी लोगों को गणित पढ़ाते थे। तो वहीं पर उनकी मुलाकात एक अंग्रेजी प्राध्यापक, यानी एक अंग्रेजी के अध्यापक जिनका नाम था प्रोफेसर अल्बेरो, तो प्रोफेसर अल्बेरो से हुई। अल्बेरो दादा भाई नौरोजी को बहुत मानने लगे और उन्होंने अपने पूरे क्षेत्र में दादा भाई नौरोजी को होप ऑफ इंडिया का नाम दे दिया। यानी कि क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि भारत की आशा किसे कहा जाता है, तो भारत की आशा दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। आप लोग नॉर्मल से प्रश्न पे वाकिफ होंगे, the great grand old man of India, Bharat का महान वयोवृद्ध पुरुष किसे कहते हैं, तो ये आंसर आपको पता है दादा भाई नौरोजी। यहाँ पर आप सारी उपाधियां याद करेंगे।
कि the great grand old man of India, Bharat का महान वयोवृद्ध पुरुष, भारत का Gladstone, Gladstone of India, hope of India, Bharat की आशा, भारतीय राजनीति का पिता, याद रखिएगा father of Indian politics and father of Indian economics, भारतीय अर्थशास्त्र का पिता और भारतीय राजनीतिक विज्ञान का पिता या भारतीय राजनीति का पिता किसे कहा जाता है? Answer will be Dada Bhai Naoroji. फिर से याद रखेंगे, जन्म 4 सितंबर 1825, मृत्यु है ना 1917, उपाधियां भारत का वयोवृद्ध पुरुष, महान वयोवृद्ध पुरुष, भारतीय राजनीति का पिता, भारतीय अर्थशास्त्र का जनक। और प्रोफेसर एलेबरो ने इनको क्या कहा? Hope of India. इन्होंने एल्फिंस्टन कॉलेज में गणित के प्राध्यापक पद से अपना काम शुरू किया था और इन्हीं को कहते हैं भारत का ग्लैडस्टोन, ग्लैडस्टोन ऑफ इंडिया। यहाँ पर आपको सारी उपाधियां समझ में आ गई। चलिए अगली स्लाइड पर चलेंगे। जैसा कि मैंने बताया एल्फिंस्टन कॉलेज में गणित के प्राध्यापक रूप में काम कर रहे थे। भारत में शिक्षा का प्रसार करने के लिए, याद रखिएगा, भारत में शिक्षा का प्रसार करने के लिए इन्होंने ज्ञान प्रसारक मंडली की स्थापना करी। फिर मैं कह रहा हूं, इन्होंने शिक्षा का प्रसार करने के लिए भारत में ज्ञान प्रसार मंडली की स्थापना करी। दादा भाई नौरोजी के जो पूर्वज हैं वो पारसी थे। फिर मैं कह रहा हूं, दादा भाई नौरोजी के जो पूर्वज थे, दादा भाई नौरोजी के जो पूर्वज थे वो क्या थे? पारसी थे। दादा भाई नौरोजी के जो पूर्वज थे वो कौन थे? पारसी थे। और पारसी धर्म में जब घोटाला होना शुरू हुआ तो पारसी धर्म सुधार आंदोलन चलाया गया और पारसी धर्म सुधार आंदोलन में इन्होंने रहनुमाई, रहनुमाई मजदाई, रहनुमाई मजदाई सभा का गठन किया। याद रखिएगा, तो आपसे पूछा जाए कि रहनुमाई मजदाई सभा या आंदोलन किसने शुरू किया था, तो ये पारसी धर्म सुधार के लिए आंदोलन था जो दादा भाई नौरोजी द्वारा शुरू किया गया। यानी इनके जो पूर्वज थे वो ईरानी थे, यानी कि पारसी थे। इस प्रकार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कांग्रेस के पहले पारसी अध्यक्ष कौन थे, तो दादा भाई नौरोजी थे। फिर मैंने बताया शिक्षा का प्रसार करने के लिए इन्होंने भारत में ज्ञान प्रसारक मंडली की स्थापना करी और ब्रिटिश असेंबली में, ब्रिटिश असेंबली में सदस्य बनने वाले पहले भारतीय जो हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्य बने, पहले भारतीय या पहले एशियाई दादा भाई नौरोजी थे। और इन्होंने किस पार्टी से वो सभा ज्वाइन करी थी, तो लिबरल पार्टी। तो याद रखिएगा ये लिबरल पार्टी के थे और ब्रिटिश असेंबली में जब ये हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्य बने थे। अगला, भारत की स्थिति को सुधारने के लिए, भारत की स्थिति को सुधारने के लिए और ब्रिटिश सरकार, ब्रिटिश सरकार तक भारत की बात को पहुंचाने के लिए ये लंदन चले गए। और लंदन जाने के बाद जब ये भारत आए तो 1905 में जब लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन कर दिया तो इनके दिल पर है ना बहुत खराब बीता और इन्होंने समझा कि अब ब्रिटिश सरकार हमारी बात नहीं मानेगी तो हम भी ब्रिटिश सरकार की बात नहीं मानेंगे। अभी तक दादा भाई नौरोजी उदारवादी नेताओं में से सबसे ज़्यादा उदार हुआ करते थे और ये अंग्रेजों को अच्छा मानते थे, पाश्चात्य शिक्षा को अच्छा मानते थे, अंग्रेजी शिक्षा को अच्छा मानते थे और उसके प्रसार के लिए भी लगे रहते थे। लेकिन लॉर्ड कर्जन ने जब बंगाल का विभाजन किया तो सबसे ज़्यादा जो दुखी हुए वो दादा भाई नौरोजी हुए।
इसके लिए अठारह सौ तिरपन में भारतीयों की समस्या का समाधान करने के लिए, भारतीय उद्योगपतियों की समस्या का समाधान करने के लिए कपास उद्योग इनका बहुत फेमस चल रहा था, तो अठारह सौ तिरपन में बॉम्बे एसोसिएशन की स्थापना की। फिर इसके बाद चले गए कहाँ, लंदन, और लंदन में ही इंडियन एसोसिएशन की स्थापना करी। वहाँ के सभी भारतीय उद्योगपतियों को शामिल किया, उन सबको से बातचीत करी और संगठन बनाने की बात कही, तो इंडियन एसोसिएशन बना। इसके बाद अठारह सौ सरसठ में इन्होंने ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना करी। फिर समझाता हूँ, फिर से याद रखिएगा, अठारह सौ तिरपन में बॉम्बे एसोसिएशन की स्थापना, अठारह सौ छियासठ में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना और अठारह सौ सड़सठ में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना लंदन में दादा भाई नौरोजी ने करी थी। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसके बाद अगली बात करेंगे, दादा भाई नौरोजी की दो प्रमुख पत्रिकाएं हैं। एक पत्रिका इन्होंने गुजराती भाषा में निकाली जिसका नाम है राष्ट्र गोफ्तार या राष्ट्रीय गोफ्तार, और दूसरी पत्रिका का नाम है वॉइस ऑफ नेशंस। याद रखना है, इनकी दो पत्रिकाएं हैं, राष्ट्रीय गोफ्तार और दूसरी है वॉइस ऑफ नेशंस। राष्ट्रीय गोफ्तार या राष्ट्र गोफ्तार इनकी गुजराती भाषा में है। इनकी अब रचनाओं पर बात करेंगे तो दो रचनाएं इनकी याद रखनी है। पहली इंग्लैंड डेप्ट टू इंडिया, दूसरी the poverty and un British rule in India. एक और याद कर सकते हो, जब पारसी धर्म में सुधार कर रहे थे तो उन्होंने किताब लिखी द पर्शियन रिलीजन। क्या लिखी? The Persian religion. तो इनकी तीन पुस्तकें आपको याद रखनी है। कौन कौन सी पुस्तकें याद रखनी है? इंग्लैंड डेप्ट टू इंडिया, दूसरा poverty and un British rule in India और तीसरा द पर्शियन रिलीजन. अच्छा, अब आपने सुना होगा कि दादा भाई नौरोजी ने ही सबसे पहले राष्ट्रीय आय का आकलन किया था 1866-67 में। तो नेशनल इनकम को, राष्ट्रीय आय का आकलन करने का पहला श्रेय जाता है दादा भाई नौरोजी को। और उस दौरान उन्होंने बताया कि भारत की प्रति व्यक्ति आय कितनी है, बीस रुपए। भारत की प्रति व्यक्ति आय बीस रुपए है और 1867 में दादा भाई नौरोजी ने राष्ट्रीय आय का आकलन किया था। इस प्रकार से कई सारी चीज़ों में, ये कई सारे शब्दों में पहला प्रयोग करने का श्रेय दादा भाई नौरोजी को जाता है। इसके पहले मैं आपको समझा देता हूँ, इंग्लैंड डेप्ट टू इंडिया इस पुस्तक में दादा भाई नौरोजी ने ड्रेन वेल्थ थ्योरी दी है, अर्थात भारत का धन निष्कासन सिद्धांत। अंग्रेज किस प्रकार से भारत का पैसा इंग्लैंड की ओर ले जा रहे हैं, इसमें अच्छी तरीके से समझाया गया है। जैसे कृषि का वाणिज्यीकरण करना, तो कृषि के वाणिज्यीकरण की जो प्रोसेस थी जो अंग्रेजों ने अपनाई थी, जिसके तहत हमारे जितने भी व्यापारी हुआ करते थे या फिर हमारे जितने किसान हुआ करते थे जो कच्चा माल उगाते थे और खुद ही चीज़ें बनाते थे, उनका कैसा धंधा नष्ट कर दिया। सूरत को बदसूरत कर दिया, मुर्शिदाबाद उजड़ गया, ढाका जो मलमल के लिए प्रसिद्ध था वो खटमल जैसा हो गया। तो वो सारी चीज़ें कैसे हम लोग का हनन हुआ है, कैसे हम लोग का शोषण हुआ है, उसके लिए ड्रेन वेल्थ थ्योरी हमको पढ़नी पड़ती है। जैसे जब कच्चा माल, देखिएगा अंग्रेज कच्चा माल हम लोगों से खरीदते थे और इंग्लैंड ले जाते थे, वहाँ की मशीनों से अच्छा अच्छा कपड़ा बनाते थे, डिज़ाइनर कपड़ा बनाते थे और वही हमको लाकर महंगे दामों में बेच देते थे। कच्चा माल हमारा।
और मशीन में कपड़ा बनाए ये और हम ही लोग को बेच दें। हम लोग हाथ से बुनाई कटाई ये सब करते थे तो हमारे कपड़े थोड़े से महंगे होते थे, लेकिन ये मशीन से लाते थे, इनके कपड़े थोड़े से सस्ते हो जाते थे। तो जिससे लोगों को भी लगा कि यार यही कपड़ा हम लोगों को पहनना चाहिए। बात समझ में आ गई होगी। जैसे और भी बात बताता हूँ मैं, जैसे भारत का कोई व्यक्ति, चाहे वो रेशमी वस्त्र हो, रेशमी वस्त्र को खुज्जे कहा जाता था, रेशमी वस्त्र हो, सूती वस्त्र हो, ऊनी वस्त्र हो, जब कोई भारतीय व्यक्ति जाता था इंग्लैंड अपना माल लेकर तो उससे 27 परसेंट, इकहत्तर परसेंट और 90 परसेंट तक टैक्स लिया जाता था। 27 परसेंट, इकहत्तर परसेंट, नब्बे परसेंट, रेशमी वस्त्रों पर तो 90 परसेंट तक टैक्स लिया जाता था। और उसी का जस्ट अपोजिट जब इंग्लैंड का माल भारत आता था तो वो हमें कितना टैक्स देते थे? साढ़े तीन परसेंट। कितना टैक्स देते थे? मात्र साढ़े तीन परसेंट। तो हमसे ले रहे हो नब्बे परसेंट और खुद दे रहे हो साढ़े तीन परसेंट। तो सोचिए हम लोग को किस प्रकार शोषण किया गया। इसके बाद आपने देखा कि कितनी कितनी प्रकार की भू राजस्व व्यवस्थाएं ले आए, जैसे स्थायी बंदोबस्त प्रणाली जिसको जमींदारी प्रणाली, जागीरदारी प्रणाली या सूर्यास्त का नियम कहते हैं, महालवाड़ी व्यवस्था, रैयतवाड़ी व्यवस्था, ये सारी व्यवस्थाएं अपनाकर उन्होंने हमारी कृषि को चौपट कर दिया। अब हम लोग जो अपने पैरों पे खड़े होकर पहले दिखला रहे थे, अब हमारे पैर ही काट दिए गए थे। तो इस प्रकार से उन्होंने बताने की कोशिश करी है कि अंग्रेजों ने किस प्रकार से भारत को लूटा है। अब दादा भाई नौरोजी ने कौन कौन से शब्दों का पहली बार प्रयोग किया? दादा भाई नौरोजी ही पहले व्यक्ति थे जिन्होंने अन-ब्रिटिश शब्द का प्रयोग किया। 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को कांग्रेस की स्थापना हुई थी और पहला सम्मेलन बंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में आयोजित किया गया था और उसके अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी बनाए गए थे। दादा भाई नौरोजी ने इस पहले सम्मेलन में ही इंडियन नेशनल यूनियन, कांग्रेस का पुराना नाम था इंडियन नेशनल यूनियन, भारतीय राष्ट्रीय संघ, लेकिन दादा भाई नौरोजी के कहने पर या सिफारिश पर यूनियन शब्द को हटा दिया गया और यूनियन शब्द को हटाकर कांग्रेस शब्द का प्रयोग किया गया। तो कांग्रेस एक नॉर्थ अमेरिकन शब्द है। कांग्रेस उत्तरी अमेरिका का एक शब्द है जिसका अर्थ होता है ग्रुप ऑफ पावरफुल पीपल, शक्तिशाली लोगों का समूह। याद रखना है, शक्तिशाली लोगों का समूह, पक्की बात। तो कांग्रेस शब्द का प्रयोग करने वाले या कांग्रेस शब्द जोड़ने वाले। इसके बाद दादा भाई नौरोजी कांग्रेस के टोटल तीन बार अध्यक्ष रहे। पहला अठारह सौ छियासी में, दूसरा अठारह सौ तिरानवे में, तीसरा उन्नीस सौ छह में। अठारह सौ छियासी का अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था, तिरानवे का लाहौर में, उन्नीस सौ छह का वापस कलकत्ता में हुआ था। तो जब उन्नीस सौ छह का कलकत्ता में हुआ तो उन्नीस सौ पाँच में लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन कर दिया था, जिससे बहुत आहत हुए थे दादा भाई नौरोजी। तो उन्होंने विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करने की बात कही और पूरी तरीके से धन निष्कासन सिद्धांत को समझाते हुए है ना स्वराज्य की मांग करी। तो स्वराज्य की मांग कांग्रेस के भीतर दादा भाई नौरोजी ने ही सबसे पहली बार उन्नीस सौ छह में की थी। अब यहाँ पे स्वराज्य शब्द से मैं कुछ क्वेश्चन बता देता हूं पहले से ही।
कि अगर आपसे पूछा जाए कि स्वराज शब्द किसने दिया है, तो स्वराज शब्द हमको दयानंद सरस्वती जी ने दिया है। फिर से याद रखना है कि स्वराज शब्द का प्रयोग पहली बार किसने किया है, तो स्वराज शब्द का प्रयोग पहली बार दादा भाई नौरोजी ने किया है, सॉरी दयानंद सरस्वती ने किया है। लेकिन स्वराज बिल कौन लाया था, स्वराज विधेयक कौन लाया था? अठारह सौ पंचानवे में स्वराज बिल बाल गंगाधर तिलक लाए थे। स्वराज शब्द का प्रयोग कांग्रेस के भीतर किसने किया था? तो आप कहेंगे 1906 कलकत्ता में दादा भाई नौरोजी ने किया था। फिर पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव कौन लाया था? तो पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लाया गया था और 26 जनवरी 1930 को यह पूर्ण स्वराज प्रस्ताव पास भी हो गया था और भारत में खुशी की लहर दौड़ी और भारत ने अपना पहला स्वाधीनता दिवस भी मनाया 26 जनवरी 1930 को। यही कारण है कि संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बन जाने के बाद भी लागू कब हुआ? 26 जनवरी उन्नीस सौ ती-, अ, उन्नीस सौ पचास को। तो ये 26 जनवरी इंपॉर्टेंट डेट थी। फिर मैंने आपको बताया राष्ट्रीय आय का आकलन करने का श्रेय सबसे पहले दादा भाई नौरोजी को जाता है 1867 में, इन्होंने पर कैपिटा इनकम 20 रुपए बताया। अब स्टेटमेंट की बात करते हैं तो दादा भाई नौरोजी के दो स्टेटमेंट आपको याद रखने हैं। पहला, भारत में जो ब्रिटिश राज है वो राज ज्यादा है और ब्रिटिश कम है। भारत में जो ब्रिटिश राज है वो राज ज्यादा है और ब्रिटिश कम है, ये स्टेटमेंट है दादा भाई नौरोजी का। दूसरा, कांग्रेस के वफादार थे तो उन्होंने कहा था कांग्रेस एक ऐसी राजनीतिक संस्था है जो भारतीय शासकों के साथ साथ भारतीय जनता की सभी इच्छाओं की पूर्ति करती है। तो कांग्रेस एक ऐसी राजनीतिक संस्था है जो भारतीय शासकों के साथ साथ भारतीय जनता की भी सभी इच्छाओं की पूर्ति करती है। इनके मर जाने के बाद गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा कहा गया क्या, यदि किसी व्यक्ति में यदि कहीं पर भी देवत्व है या यदि किसी व्यक्ति में भगवान वास करते हैं तो वो कोई और नहीं दादा भाई नौरोजी हैं। तो इस प्रकार मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा और इस प्रकार हम लोगों ने इस 15 मिनट के लेक्चर में दादा भाई नौरोजी और उनसे बनने वाले सभी प्रश्न, UPSC प्री, मेंस और आपको लिखने का तरीका, आपको फैक्ट, डेटा, वो सब कुछ अच्छे से मिल गया होगा। तो ये बायोग्राफी की सीरीज आपकी चलती रहेगी और आप विश्वास मानिए आप इतने होशियार हो जाएंगे, है ना, जितना कोई नहीं। बस आप मेहनत करते रहिए बच्चों। हम सिर्फ आपको गाइडलाइन दे सकते हैं, आपको बेहतर कंटेंट दे सकते हैं, बेहतर आइडियाज़ दे सकते हैं पूरी तरीके से, लेकिन आपको ही मेहनत करनी है। अगर मैं 90% मेहनत कर रहा हूं तो 10% सिर्फ आप मेहनत कीजिए हमारे साथ और सिलेक्शन 100% होगा। ठीक है, पहले एक समय था कि आप लोग टीचर 10% करता था और बच्चा 90% करता था और सिलेक्शन होता था।
लेक्चर देना, उसको समझाना, उसको डिलीवर करना, कंटेंट देना, सभी जगह से कंटेंट उठाकर एक बार में आपको प्रोवाइड कराना, यह अपने आप में बहुत बड़ा टास्क है जो अध्यापक आपके लिए दिन रात मेहनत करके करता है। तो इसका आप फ़ायदा ज़रूर उठाएं, कहीं और भटक ना जाएं। हमारे पढ़ाने के बाद आप इंटरनेट पर सर्च करें और दादा भाई नौरोजी के जितने भी डाल लीजिए, Dada Bhai Naoroji G K question for pre mains कुछ भी डाल लीजिए और इसके बाद उन प्रश्नों को कीजिए और आप देखेंगे इस पंद्रह मिनट की क्लास में आपको वो सभी प्रश्न मिल जाएंगे जो आपके परीक्षा में पूछे गए हैं। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you very much. नमस्कार।